हमारे बीच में उत्तर प्रदेश की एक ऐसी शख्सियत जुड़ रही है जिन्होंने प्रधानी में एक ऐसा अवार्ड जीता है जो पूरे देश में आज वो चर्चित है। उत्तर प्रदेश के इकलौते प्रधान के रूप में आप बात कर रहे हैं जो अपना परिचय खुद देंगे। क्या परिचय है आपका?
मैं ग्राम प्रधान_ओमकार_पाल, ग्राम पंचायत एरी रामपुरा, जनपद जालौन, उत्तर प्रदेश। सर, दूसरी बार प्रधान बना हूँ, इससे पहले मेरी पत्नी थी। तो गांव को बदलने के लिए हमने देखा है कैसे संघर्ष किया है लोगों ने, तो बस वही सोच के हमें गांव बदलना है, अपनी ग्राम पंचायत को हर सुविधाएं देना है। इसी पे जो सरकार की मंशा थी उसी पे हमने काम किया है। और ग्राम पंचायत में जो भी मुख्य धाराओं से जोड़ना था, हर विभाग को उसको जोड़ा गया। चाइल्ड फ्रेंडली अवार्ड जो प्रदेश में एक ही व्यक्ति को मिलता है, उसमें हमने जो भी बच्चों के लिए डिजिटल क्लास बनाए हैं, आंगनबाड़ी केंद्र सुंदर बना है और पार्क भी सुंदर, जन सहयोग से एक सुंदर पार्क बनाया हमने उनमें। ये सारी चीज़ें हमने जोड़ी हैं। और प्रदेश से भी टीमें निरीक्षण करके गई हैं, भारत सरकार की भी टीम निरीक्षण करके गई, उसमें मेरा चयन हुआ है। हाँ, और इसके बाद चौबीस अप्रैल को पंचायती राज दिवस पर कर्नाटक में हैदराबाद में हमारा प्रोग्राम रहेगा, उसमें प्रधानमंत्री जी अवार्ड देंगे।
तो पाल साहब, आपको इस अवार्ड से आपको सम्मानित हुए हैं, तो आपके साथ आप देखेंगे इस बार जालौन ज़िले में सबसे सर्वाधिक प्रधान बने हैं और सारे प्रधान यहाँ पर खड़े हैं। राकेश पाल जी यहाँ पर आए हुए थे, तो आपने क्या सुझाव दिया है, किस तरीके से संगठन को मजबूती आएगी और आपकी तरह पाल समाज में भी लोग उनमें निखार आए, वो भी अवार्ड बने, किस तरीके से मैसेज देना चाहेंगे?
बिल्कुल सर, जैसे राकेश अध्यक्ष जी सर हमारे हैं, बड़े भैया हैं, हम उन्हीं के साथ चलना चाहते हैं। सब युवा साथियों को मैं कहता हूँ कि जो अपने मुखिया हैं, हम तो कहते हैं, हम तो मानते हैं युवा साथियों को मुखिया, जो आगे है हमारा उसको मुखिया मानेंगे। और हम सभी साथियों को कहते हैं अच्छा से अच्छा अपना काम करें, जिस तरह से भी हो, सारी चीज़ हमारा सहयोग जिस तरह से हो। आने वाला समय इस गवर्नमेंट का बहुत अच्छा है, आने वाले समय में सारी चीज़ विकास गांव की ओर देखा जा रहा है कि गांव आगे कैसे बढ़े। तो हम भारत सरकार और उत्तर प्रदेश सरकार का सारे लोगों का फोकस यही है। तो प्रधान युवा साथियों से यही कहना चाहता हूँ कि आगे आके अपना गांव का विकास जरूर कराएं कि पाँच साल में आपको गांव की सेवा करनी है, अगर चूक गए तो बाद में पछतावा के अलावा कुछ नहीं रह जाएगा।
कितना फंड मिलता है आपको?
वैसे ग्राम निधि में सात से आठ लाख रुपए है, आबादों का पैसा अलग से आता है और नरेगा में जितना भी साठ चालीस की रेशियो मेंटेन कर, जितना भी आपको करना हो काम, उसमें कोई अनलिमिटेड एक लिमिट नहीं है।
अब तक कितने का विकास करा चुके हैं आप अभी?
मैं सर इससे पाँच करोड़ के आसपास, छठवीं साल है, पाँच करोड़ के आसपास गांव में विकास करा चुका।
क्या क्या विकास कराया आप?
मेरे साथ तालाब हैं, पूरे गांव का पानी गांव में रहे, सड़कें सुंदर बनी हैं, स्कूल अच्छे बने हैं, पंचायत भवन बहुत सुंदर बनाया है मैंने, पार्क बनाया है, बहुत सारी चीज़ें इस तरह से। पानी गांव की किसानों के लिए नालियाँ बनाई गई हैं ट्यूबवेल से, किसानों की अच्छी तरह से सिंचाई हो। इसी पूरे खाद के गड्ढे हैं, सोकपेट सुंदरता जो स्वच्छ भारत मिशन के अंतर्गत सारी चीज़ें डस्टबिन गांव में लगे हैं सारी।
पर नए सदस्य हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और चैनल को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और घंटी दबाना ना भूलें। यदि आप घंटी नहीं दबाएंगे तो खबरों का नोटिफिकेशन आप तक नहीं पहुंचेगा। जुड़े रहिए हमारे साथ। नमस्कार।